Hello friends, Divine Lights Association team के logical reasoning सेगमेंट में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चलिए दोस्तों, इस सेगमेंट में हम आज करेंगे कोडिंग डिकोडिंग का टॉपिक। जी हाँ दोस्तों, कोडिंग डिकोडिंग ऐसा टॉपिक है जो आपको बहुत पसंद आता है और यकीन मानिए दोस्तों, ये कोडिंग डिकोडिंग थोड़ी सी अलग है, तो आप अगर इसको सही से नहीं समझ पाए तो निश्चित रूप से गलत कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं ये सेगमेंट, और वो भी बिना किसी देरी के। लिखा हुआ है, study the following information carefully and answer the questions given below. हाँ जी, पॉसिबल है? <laughs> बिल्कुल सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल नहीं पॉसिबल है। यहाँ पे तो हमको क्या करना पड़ेगा, इंफॉर्मेशन को लॉजिकल ऑर्डर में अरेंज करना पड़ेगा, तब जाके कहीं आप क्या कर सकते हैं, हम्म, क्वेश्चंस के आंसर्स दे सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। लिखा हुआ है, in a certain code language how to write paragraph is written as 45, 56, 95, 21. Should write neatly is written as 89, 56, 84. A wonderful paragraph is written as 97, 95, 54. How to use this is coded as 45, 23, 44, 21. Wonderful to believe is coded as 45, 54, 87. ठीक है, चलिए अब सॉल्यूशंस देखते हैं। हाउ का कोड होगा 21, 2 का कोड होगा <coughs> 45, राइट का कोड 56, पैराग्राफ का कोड 95, आ का कोड होगा 97, वंडरफुल का कोड होगा 54, बिलीव का कोड होगा 87। ठीक है, चलिए अब हम क्वेश्चंस पे आते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है, what is the code for paragraph in the given code language? बिल्कुल सही बात है, 95। Next, what may be the code for wonderful to work? अच्छा, इसमें क्या करना पड़ेगा आपको, ट्रिक क्या भिड़ानी है, वंडरफुल और टू का कोड अगर याद कर लेंगे तो जो सबसे अलग ऑप्शन पड़ेगा, जो पजल में बिल्कुल दिया नहीं होगा नंबर, वही आपको लिखना है। ठीक है, तो बिल्कुल सही बोला आपने, 54 45 32 is the code of wonderful to work. Next, if the code for neatly is 89 and the code for this is 44, ठीक है, if the code for neatly is 89 and the code for this is 44, then what will be the code for how should you use? ठीक है, हाउ का कोड तो 21 होगा, ठीक है, शुड को का कोड हो जाएगा 84, यू तो अलग नंबर ही आ जाएगा, यूज का कोड क्या हो जाएगा 23। ठीक है, तो इन को लेकर के आप लिख सकते हैं 21, 12, 84, 23। ठीक है, ये कोड हो गया, वेरी गुड, बहुत सही। Next, what is the code for believe? Very good, answer होगा 87, बिल्कुल ठीक बोला आपने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the code 45 stands for. 45 किस शब्द का कोड है बताइए? अरे फैंटास्टिक, बिल्कुल सही बोला आपने, 45 कोड है 2 का। तो दोस्तों इसी सवाल और इसी जवाब के साथ हमारा ये सेगमेंट यहीं पर होता है समाप्त। लेकिन फ्रेंड्स, हम आपसे एक रिक्वेस्ट जरूर करना चाहेंगे। वो रिक्वेस्ट ये है कि आप सभी लोग इस सेगमेंट को दिल खोल करके एंजॉय कीजिए और साथ ही इसे उन लोगों तक जरूर से जरूर पहुंचाने की पूरी कोशिश कीजिएगा। My most dearest of the dearest friends, जो लोग इंटरनेट फैसिलिटी का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं, है ना। तो इसी छोटे से रिक्वेस्ट के साथ हम आप सभी के ढेर सारे प्यार, जुनून, जज्बात और कड़ी मेहनत के साथ साथ आप सभी की उस कोशिश को भी दिल से सलाम करना चाहेंगे जिसकी बदौलत ना सिर्फ आप सभी नई नई ऊंचाइयों को छू रहे हैं, बल्कि साथ ही आप सभी हर क्षेत्र में अपनी योग्यता का परचम लहरा पाने में भली भांति सक्षम हैं। तो दोस्तों, इसी बात के साथ और इसी गर्व की भावना को अपने मन में संजोए हुए हम एक बार फिर आप सभी को कहना चाहेंगे, पूरी डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन टीम की ओर से दिल से प्यार भरा नमस्कार।